नमस्कार, मेरा नाम सुसन्ना एक्का है और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने के लिए जा रही हूँ एक ऐसी बात जो आपने कभी नहीं सुना होगा, ना कभी देखा होगा। आप खाने की चीज़ों को तो बहुत अच्छे से खा लेते हैं, जैसे ही आपको कोई खाना देता है आप तुरंत खाने लग जाते हैं बिना सोचे समझे। लेकिन क्या आपको पता है कि ऐसा खाना खाने से बिना सोचे समझे जब आप खाते हैं तो इससे हो सकता है कि आप बीमार पड़ जाए, आपके जीवन में बहुत ज़्यादा बुरी परिस्थिति आ जाए, आप कर्जे में चले जाए, या फिर हो सकता है कि मृत्यु भी हो सकती है। ये भी मैं कह रही हूँ, क्यों? इसका कारण इस वीडियो में जानेंगे। तो हमें क्या करना है, आपको जो खाना दिया जाता है खाने के लिए, उसके लिए आप कैसे प्रार्थना करें कि आप इन सारी मुसीबतों से, इन सारी परेशानियों से बच सकते हैं। तो वचन से प्रार्थना होना ज़रूरी है, तो इसी विषय में आज इस वीडियो में जानेंगे। और पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहती हूँ कि अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो बाइबल खोल करके देखिएगा, जो जो मैं वचन आप लोगों को बताऊंगी उसको लिखना भी है। अगर आपके पास बाइबल नहीं है तो ज़रूर आप ऑनलाइन भी ले सकते हैं बाइबल को, क्योंकि आपको रखना ज़रूरी है और उसे पढ़ना भी, उस पर ध्यान लगाना, क्योंकि वो एक साधारण किताब नहीं है पर वो एक पवित्र शास्त्र है, दोधारी तलवार है। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशंस ज़रूर ऑन करिएगा ताकि आने वाले समय में जो भी मैं वीडियोस अपलोड करती हूँ वो आप देख सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बताना चाहती हूँ, आप लोगों ने खुद ये देखा होगा, अपने आसपास इस चीज़ को होते हुए देखा होगा, या फिर खुद आपके जीवन में ये चीज़ हो रहा होगा कि आप कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें खाना से इसलिए जुड़ी हुई है क्योंकि आपको पता होगा कि आपने कब कौन सा खाना खा लिया और आपको अचानक पता चलता है कि मेरे ऊपर तो जादू टोना हो गया है। आपको खुद पता भी नहीं चल पाता है, लेकिन बाद में इस चीज़ का जब खुलासा होता है, आपको कहीं ना कहीं से आप पता करते हैं तो आपको ये पता चलता है कि आपने वो खाना खाया या जो कुछ भी था वो खाना में वो मिलावट था। और ये क्यों ऐसा होता है कि आप खाना खाते बीमार पड़ जाते हैं, आपका शरीर में बहुत सारी परेशानी आ जाती है, आपका जीवन बिल्कुल ख़राब हो जाता है, जादू टोना से आप ग्रस्त हो जाते हैं। क्यों? कारण क्या है कि आपने जो खाना खाया उसे प्रार्थना करके तो वैसे भी नहीं खाए, और दूसरी बात कि उसमें जो मिलावट था वो सारे तंत्र मंत्र की शक्तियों को करके लोग जब जादू टोना इसी तरह से किया जाता है। जादू टोना तो करने का बहुत सारे तरीका है, लेकिन इसमें से खाने को लेकर के भी है जो लोग आज सोचते हैं कि हम किसी के भी घर जाकर के किसी का भी खाना खा सकते हैं। आपको खाना खाने में कोई रुकावट नहीं, आप खाना खाइए, लेकिन उसमें भी जब तक आपको पवित्र आत्मा अगुवाई ना करे तब तक आप किसी का ऐसे ही नहीं खाइए। आप प्रार्थना, अगर खाना भी है तो आप प्रार्थना करके खाइए। तो इसलिए भी मैं बताऊंगी कि प्रार्थना किस तरह से करना है वचन के द्वारा। तो आपको ध्यान रखना है क्योंकि इसमें खाना समय भी लोग मिलावट करके दे देते हैं और आपको कोई भी इंसान बाहर से ऐसा लगेगा नहीं कि वो आपके ऊपर कोई जादू टोना कर सकता है। लेकिन जब एक व्यक्ति का जीवन खराब हो जाता है तब आपको पता चलता है कि हाँ, उसने मुझे खाने में मिला कर दिया था और तब से मैं परेशान हूँ, तब से मुझे ये दुष्टात्मा परेशान करती है, तब से मेरे अंदर ये बीमारी लग गई है। तो इसीलिए आप परेशानी का जड़ को समझ नहीं पाते हैं और उस जड़ को जब तक आप पकड़ेंगे नहीं तो उसे उखाड़ कर फेंक नहीं पाएंगे। खाने में भी ज़रूरी नहीं है कि जब कोई आपके ऊपर जादू टोना करके ही दे तभी आप परेशान हो जाएंगे, बीमार होंगे। आप जानते हैं कि आज इस दुनिया में, संसार में जो कुछ चल रहा है कि लोग खाने में मिलावट करते हैं बहुत सारे केमिकल्स का इस्तेमाल करके, जिससे भी आप बीमार पड़ते हैं। लेकिन सबसे ज़्यादा जो बीमार, परेशान, ये शैतानी शक्तियों से परेशान होने का तो एक ही कारण है कि अगर कोई आपके ऊपर तंत्र मंत्र की शक्ति चलाते हैं और आप उसको खाने में मिलाकर कोई देते हैं तो आप उसे खा लेते हैं तो आपके ऊपर उसका प्रभाव दिखेगा, सौ प्रतिशत वो दिखेगा। आपको पता होगा कि आज खाना खाने से ही काफ़ी लोगों को डायबिटीज़ हो गया है, फैटी लीवर हो गया है और बीपी हाई हो जाता है, किसी का शुगर प्रॉब्लम है। तो ये सारी बीमारियां, हो सकता है आपको भी इनमें से कोई ऐसा रोग लग गया होगा, वो आपको पता है कि आपके शरीर में क्या बीमारी है। डॉक्टर तो आपको बोल दिए होंगे कि आपने ये खाना खाया, ये नहीं खाया, इस वजह से ऐसा हुआ है। लेकिन नहीं, जिस दिन आप समझ जाएंगे कि ये सारी चीज़ें अंधकार की शक्तियाँ और हवा में ये सारे तीर चलाए जाते हैं जो जादू टोना करने वाले लोग होते हैं, क्योंकि बाइबल में दिया हुआ है, और उन्हीं के दुष्ट के सब जलते तीरों को हमें बुझाना पड़ता है, क्योंकि आपको इससे बचना है। खाना खाने में भी परमेश्वर ने ये क्यों कहा है कि परमेश्वर का राज्य खाने पीने का है ही नहीं। कई बार हम परमेश्वर की इस बात को, परमेश्वर के इस वचन को भूल जाते हैं और हम, हमें जब कोई अच्छा खाना दिखता है, बहुत अच्छा खाना जो स्वादिष्ट हमें लगेगा दिखने में भी और खाने में भी, तो हम उसे खाते जाते हैं, खाते जाते हैं और हमें पता भी नहीं चल पाता कि हम कब खाऊ बन जाते हैं। उसके वजह से अगला इंसान को पता जब चल जाता है कि इस व्यक्ति को खाने में ये अच्छा लगता है, उसी में वो मिला करके आपको कुछ ना कुछ दे ही देंगे। ये मैं आपको डराने के लिए बात नहीं कह रही हूँ, पर सावधान करने के लिए कि आप अपने परेशानियों से बच सके, आने वाली विपत्ति से बच सके। प्रार्थना अब कैसे करना है वो मैं आप लोगों को वचन से बताऊंगी। तो पहला वचन जो बाइबल में यशायाह पहला अध्याय उसका बीस आयत में लिखा है, इस देश के उत्तम उत्तम पदार्थ खाओगे। इसका मतलब है कि आपको परमेश्वर उत्तम उत्तम खाना, भोजन है वो आपको देंगे। उत्तम का मतलब है जो सबसे बेस्ट, और इसीलिए जब परमेश्वर आपको सबसे अच्छा खाना खाने के लिए देते हैं, ऐसी चीज़ें, ऐसे पदार्थ आपको खाने के लिए देते हैं जिसके लिए आप हमेशा से सोचते थे कि हाँ मुझे ये खाना है, और परमेश्वर आपको सोच से बढ़कर देते हैं। आपके घर में भले ही कर्जा है, भले ही गरीबी है, बहुत घटी है, आप निराशा में चल रहे हैं, कर्जे में चल रहे हैं, आपके ऊपर बहुत सारा लोन है, लेकिन उसके बावजूद आप ये देखते हैं कि परमेश्वर आपको खाने के लिए बहुत कुछ दे रहे हैं, वो भी अच्छा से अच्छा खाना जब आपको खिला रहे हैं, तो उसके लिए आप क्यों ना धन्यवाद करेंगे। तो परमेश्वर के इस वचन से क्या पता चलता है कि परमेश्वर आपको उत्तम से उत्तम पदार्थ खाने को देंगे। आमीन। पहला पॉइंट जो आपको प्रार्थना किस तरह से करना है खाने के लिए, उसमें आपको धन्यवाद देना है। और किस तरह से आप बोलेंगे कि परमेश्वर के इस वचन में जिस तरह लिखा है कि परमेश्वर हमें उत्तम से उत्तम पदार्थ खाने को देते हैं और आपने हमें दिया है, इसके लिए परमेश्वर आपका धन्यवाद हो। मैं आपको बताना चाहती हूँ, काफ़ी लोग एक सेकंड का ही प्रेयर करते हैं खाने के लिए। खाना दिया, आपको सिर्फ खाने में ज़रूरी नहीं है कि आप रोटी चावल मिले तो ही आप प्रेयर करेंगे, और काफ़ी लोग तो पानी को भी बिना प्रेयर किए पी लेते हैं, लेकिन आपको उसमें भी प्रेयर करना है। एक एक चीज़ जो परमेश्वर आपको देते हैं, एक एक पदार्थ, उसका धन्यवाद करना है। आप इस चीज़ को समझिए, बहुत लोगों को खाने को नहीं मिलता है, बहुत लोग उस चीज़ की खोज में रहते हैं, उस चीज़ के लिए भूखे रहते हैं, प्यासे रहते हैं, जो आज आप लोगों को खाने के लिए मिल रहा है, तो उसका क्यों ना आप धन्यवाद करेंगे। सिर्फ एक मिनट के लिए नहीं, बल्कि आप कम से कम पाँच मिनट तो ये प्रार्थना के लिए निकालिए, दो तीन मिनट ही सही रहेगा, लेकिन एक सेकंड सिर्फ धन्यवाद बोलना काफ़ी नहीं है। तो जो दूसरा पॉइंट है उसमें आपको जो खाना मिलता है उसको आपको क्या बोलना है कि मैं इसको आशीषित करता हूँ, इसको ब्लेस करता हूँ और शुद्ध करता हूँ। क्यों? क्योंकि निर्गमन तेईस अध्याय उसका पच्चीस आयत में क्या लिखा है, तू अपने परमेश्वर यहोवा की उपासना करना, तब वह तेरे अन्न जल पर आशीष देगा और तेरे बीच में से रोग दूर करेगा। आमीन। साफ लिखा हुआ है कि जब आप इस तरह से प्रार्थना करेंगे वचन के द्वारा, परमेश्वर आपके अन्न जल पर आशीष देंगे। अन्न मतलब खाना और जल मतलब पानी। कोई भी लिक्विड लेते हैं या सॉलिड फूड लेते हैं तो उसमें परमेश्वर आशीष देंगे। और इसीलिए इस वचन के द्वारा आपको बोलना है कि परमेश्वर जो ये दिया हुआ खाना है इसमें आप आशीष दें, इसे आप शुद्ध करें। और परमेश्वर आगे वचन में क्या कह रहे हैं, और तेरे बीच में से रोग दूर करेगा। इसका मतलब है कि फिर आगे को कोई बीमारी, कोई रोग आपको उस खाने की वजह से नहीं लगेगा। जो हो सकता है कि अगर आपको कोई, जैसे आप किसी के घर गए या फिर आपके घर कोई आया, आपको कोई खाने को कुछ देता है या फिर एज अ गिफ्ट दे रहा है या फिर कुछ भी किसी भी तौर पर दे सकता है वो खाने के लिए, आपको डर लगता है खाने से भी कई बार, लेकिन कई बार आप सोचते भी नहीं और खा लेते हैं। तो ये वचन जब आप वचन के द्वारा प्रार्थना करेंगे उस खाने के लिए, उस खाने वाले पदार्थ के लिए, तो वचन में क्या लिखा है कि परमेश्वर आपके रोग को दूर करेंगे। इसका मतलब अगर उस खाने में कुछ मिला हुआ भी होगा, कुछ मिलावट भी होगा, तो भी आप उसे खाएंगे, आपको कुछ भी नहीं होगा। आप अगर उसमें जहर भी मिला होगा तो भी परमेश्वर आपको बचा लेंगे और परमेश्वर आपको चंगा करेंगे, परमेश्वर आपके रोग को दूर करेंगे। अगर आपके शरीर में कोई बीमारी भी होगी तो आप अगर खाना को खाते हैं तो उस खाने को खाने से भी परमेश्वर आपको आशीष देंगे, आपको शुद्ध करेंगे, आपके रोग को, आपकी बीमारी को, आपकी पीड़ा को दूर करेंगे yeshumasih के नाम में। आमीन। तो दूसरा पॉइंट में ही व्यवस्था विवरण आठ अध्याय उसका दस आयत में क्या लिखा है, इसी को मैं समझाने के लिए बता रही हूँ। तू भर पेट खाएगा और उस उत्तम देश के कारण जो तेरा परमेश्वर यहोवा तुझे देगा उसे धन्य मानेगा। आमीन। तो इस वचन से आपको ये समझना है कि परमेश्वर कह रहे हैं कि तू भर पेट खाएगा। ऐसा नहीं है कि पीछे मुड़कर नहीं देखना, इसका मतलब आप परमेश्वर के उन आश्चर्य कर्मों पर ध्यान ना करें जो उन्होंने आपके जीवन में किया है। इसलिए परमेश्वर का जब आपको हर बात के लिए धन्यवाद करना है तो इस बात के लिए भी आप सोचें, परमेश्वर के अद्भुत कामों पर ध्यान लगाइए कि जब आपके जीवन में गरीबी है, निराशा है, दुख है, संकट है, उसके बावजूद परमेश्वर आपको भर पेट खाने के लिए देते हैं, जबकि लोगों को मिलता भी नहीं है। लोग इसके लिए तरसते हैं, लेकिन आपको अगर ये मिल रहा है, आप भर पेट खा पा रहे हैं, आपका पेट भरा हुआ है, तो क्यों परमेश्वर का आप धन्यवाद नहीं करेंगे? तो इसीलिए इस वचन से क्या पता चलता है, परमेश्वर आपको भर पेट खाने के लिए देंगे। आमीन। और अब है तीसरा पॉइंट। तीसरा पॉइंट में मैं आप लोगों को बताऊंगी कि जो आपको खाना बना करके दे रहे हैं, उनके हाथों को भी आपको आशीषित करना है, उनके हाथों को भी ब्लेस करना है। आप मुंह से बोलिए प्रार्थना में कि जिन्होंने इस खाना को बनाया है, परमेश्वर आप उनके हाथों को भी आशीष दे कि वो और भी इसी तरह से अच्छे भोजन बनाने में आप उनकी मदद करें। आमीन। और उनके द्वारा बनाए गए भोजन आशीषित हो। लास्ट पॉइंट है, जो चौथा पॉइंट, उसमें कौन सा वचन है? पहला कुरिन्थियों 10 अध्याय उसका 31 आयत। इसलिए तुम चाहे खाओ, चाहे पियो, चाहे जो कुछ करो, सब कुछ परमेश्वर की महिमा के लिए करो। आमीन। ये वचन मैंने इसलिए बताया ताकि आप लास्ट पॉइंट में क्या बोले कि ये जो खाना दिया गया है, चाहे ये पानी हो, चाहे खाना हो, जो भी चीज़ है, अन्न जल, इसे खाकर पीकर मैं परमेश्वर आपकी महिमा कर पाऊं yeshumasih के सामर्थी नाम में। आमीन। और यही वचनों से जब आप कोई भी छोटे से छोटा खाना भी आपके सामने, उसके लिए जब आप प्रार्थना करेंगे, कोई बीमारी आपके शरीर में नहीं लगेगी, कोई जादू टोना आपके ऊपर नहीं लग पाएगा और परमेश्वर आपको संभाल के रखेंगे, आपको बचाएंगे, आपकी रक्षा रखवाली करेंगे। कोई जहर भी आप पी लेंगे तो भी आपको कुछ नहीं होगा, क्योंकि परमेश्वर बचाने के लिए आपके साथ है। तो ये चार पॉइंट्स आप समझ गए हैं। मैं फिर से बताती हूँ। पहला पॉइंट है परमेश्वर का धन्यवाद करें दिए हुए खाने के लिए। और दूसरा पॉइंट है जो खाना दिया हुआ है उसके लिए वचन से बोले कि परमेश्वर मैं इस खाने के लिए प्रार्थना करता हूँ कि आप इसमें आशीष दें, इसे शुद्ध करें। तीसरा पॉइंट, जिन्होंने इस खाने को बनाया है उसे भी आप आशीष दे, उनके हाथों को आप आशीष दे। चौथा पॉइंट कि इस खाने को खा करके आपकी महिमा करने पाए, स्तुति करने पाए। आमीन। तो मेरा विश्वास है कि अब तक आप लोगों ने सारी बातों को समझ लिया है कि हमें किस तरह से खाने के लिए प्रार्थना करना चाहिए, वचन से किस तरह से करना चाहिए और क्यों करना चाहिए। कारण भी आपने जान लिया है। अगर आपने वीडियो को यहाँ तक देखा है तो मैं फिर से बताना चाहती हूँ, आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा ज़रूर कि आप खाने के लिए किस तरह से प्रार्थना करते हैं और प्रार्थना करते भी हैं या नहीं, या फिर डायरेक्टली खा लेते हैं। अगर आपको इस वीडियो से, इन वचनों से कुछ सीखने को मिला है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, ताकि आप जो कमेंट करेंगे उसके द्वारा और भी लोग आशीषित हो सके। आमीन। तो इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, परमेश्वर का वचन पूरी दुनिया में फैल सके। GOD BLESS YOU ALL. परमेश्वर आप सभी को भरपूरी से आशीष।